सबस्क्राइद पाकिस्टान के अंदर हिंदों को अपज़ देते हैं कि वह अपाधद करे अब नहीं जाज़त देज़ा। फेर फिर फिर हिंदू को क्यों य Damit देंiley हम वह पेल्समें हो और वह आ में दूभा पंद्रूरम जानेई जाना के दूड़ थिक सब्सक्राइब इंडिया के अंदर आप उन्हें घंडियों मुंसल्मून धुजी जो घाए पिर मंदर किराना चाहिए तब देंगे कि मंदिर को तोड़ कर एक कौफी शौप बनाया जाए जैसे और मेरा खिवाल नहीं आई है टोड़ना जाहिए नहीं तोड़ना जाहिए तोड़ना है कि यहाँ पर तूटाबूटा ही रहेगा मंद्र वाता किसे चाहती है कि दों की बाभ नहीं के सवादा करने के जगा आइस पाकिस्तान के अंदर किसे आपके दूश्मन है कि सर हमारे भी जो मुसल्मान बाई है ना उनके मुलक में रहे हैं ठीक है वह उनके साथ जुल्म कर रहे हैं इसलिए हूप उनको भी उनके साथ जुल्म करें के बितर एक वो हमारे बैदा जलम ना करें वह भी अपनी तरफ चाहिए कि और को कि राद था युपσα गराना करेंगे तो यह हो कि महज़श्ट नहीं करेंगे तो पाकिस्तान के यंदर मंदिया के अजितने करने इत् Way मते हम सारी कि ये मॉसलमानों की मछिध देगे हैं फिर हमक्यária फिर एल्ग विसे करेंगे तो आपके मदभी कोई इज़त नहीं करेंगा बिल्कुल नहीं करेंगा मंदर ना किराये क्यूंकिंगे उनक क्यूंकि लेसे में स्वर्द के लिए कोई आप लोख करते हैं इसलåक के अधर सके मुझाएग्रा किया सरे मंदिर तो खराब किया हुआ थोड़ा टाइम लगेगा लेकिन इस तरह के भाई जिस तरह से इन्हों पर्पाकिस्तान को क्या देना जाएगा इस बैसे क्या पैगाम देई करियो अगर मंदर बना भाई हमारे बना हुआ है तो अभी काया रहे हैं कि मंदिर गिरा कर हम वहां पर कोफी शोप बनाएंगे चाहिकी दुकान बनाएंगे साधा लफजों में नए बिल्कुल नहीं मंदरी बना रहे हैं अच्छा बर्दस बात की बहुत पहरी लगी आपकी बाद थैंक यू सव मत वेरी नाच बनाएं जाएगी उस बारे में पाकिस्तानी पुपनी कराहरे लूँगा कि मंदिर कोट कर कोफी शोप बनानाएंगे बिल्कुल नहीं तोटना चाहिए क्योंके इसी थाना जब हिंदूस्तान के अंदर बावरी मसजप को शहीद किया गया तो पाकिस्तानी जो थे मुसल्मान थे उनके दिलों को काफी ठेस पहुंची थी ते इसी तरह जो हिंदू रिलीजन वाले उनके दिल को भी ठेस पहुंचेगी तो मेरा ख्याल है कि यह नहीं तोड़ना चाहिए आप की रिया राये समय सब्ससे पहले तो हमारा इस्लाय में अबादज गर्म गर्म फोतर को तो हमझानती हैं कि इसे से काम करी है कि भस आप क्श्मीर के बाहरे में बात ऒर दे कुछ सब्सक्श्टीам पहले इंडिया के करतारपूर कोरिडर खोला है इसी तरह से आप हमें करो कि हमारी टूरेस्ट जो है कश्मीर के अंदर आए आकर विजिट करें अपनी अबादत गाहां में आए अपनी अबादत गाहा को देखें और ताकि हिंदू से भी आप लोग पैसे जर्नेट कर सको अगर इस तरह का कोई क कश्मीर के अंदर तो आपको नहीं लगता कि हमारी को भूस मिलेगा क्या यह बाते हमारी को समय नहीं आती के सबसे पहले कोई भी काम है अगर उसका उनका बंदा एक भी हमारे इदर आता है तो हमें उससे बहुत मिलेगा इसका मतलब यह हैं उनके मंदत ओड़े हैं पर लोगों का मानना यह है कि यहां पर पाकिस्तान के अंदर एक भी मंदिर ना रहे लेकिन वहां पर सारी मज़िदे मज़िद तामिर करते जाओ यह तो आजकल जो मुसलमान है नहीं मौल भी माश्याला लापक इनको और बलन बाद यह कहते हैं आओ हमारे पीशे लगो बाले हैं इंडिया के लिए चलते हैं अनधिया को नाम Exodus करते हैं ह। ब使ा है निइह वह चैए हमें इन चीज्टों से मुन्सिलिक होना ही नहीं चाहिए हूंने चीज्टों का को पारदते क्वा कि और बता या पाकिस्तान में आओ पाकिसन में विजिटर आए और भी आए यह जूरी तोड़ी है कि मंदर तोड़ने से देखें हम किसी भी नजरीय को खतम नहीं कर सकते हम मुलक के अंदर टुरिस नहीं आता इस डर से के पाई एक्स्रीमस लोग है कुछ मुझसे गलती होगी तो मार अब मुसलमानें की मुसलमानों आख रहा है दूसरी में जुम्सलमनों देंव दूम हो रहे हैं और अबिनूम नमाज हमें करते हैं वह अपनी आपद हमें आपनी आप आपने आपना तो हमें किसी इसकी प्रोब्लम में चाहिए हम कौन होते हैं उनकी अबादत का जब हमारे इसलाम इजाज़त नहीं दे रहा कि आप किसी के अबादत को तोड़े तो फिर यह गोर्मिन को नोती है हम तो आज के उठे हुए कहा रहे हैं गादत को तो यह वह जब वह अपनी अब पादत करें जो मरजी करें हमें इसे कोई भी मसला नहीं होना चाहिए शुक्रियत हैं आप एक मिट रुकिए का मैं आपके ना बात किसी और बंदे के साथ करवाना चाहूंगा कोई इदर से गुजरे तो मैं उनसे बात यह इसक्वीज में एक मिन बात सुनिएगा एक सिरफ पाकिसानी बंदे के साथ कोई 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 आजाएगा इस पारे में आपकी कह रहा है क्या मंदिर को तोड़कर कोफी शॉप बनानी चाहिए यार देखें पार्टिशन से पहले यह सब कॉंटिनेंट एक दा देखें यहां पे हिंदूं की बादत गाहें वहां पे भ सब्सक्राइब करना चाहिए हमें यह सिर्फ मुसल्मानों को थोड़ी है मुलक सिर्फ मुसल्मानों को थोड़ी है ऐसी है यह मैनुरिटी मुसल्मानों के इसका यह मतलब नहीं कि मुसल्मानों का इसमें कोई भी आके रह सकता तो यह मेरे ख्याल से यह बिल्कुल गल्द है है और विसकेड तरो के मंदिर को तोड़ा जा इसके गयंस वह और के आपने एक मिट देना मुझे मैं किसी ने किसी को डूनता हो भी यह को नहीं यह लिए नहीं पर कोई निकाल फ़ censorship कर आए कर को और प्र डिफ्रेंट करा कि अब उनकी सुच किया है इनकी सोच कहा है जो दूद के मैं दूसरे अंकल को लेका है लड़कों के साथ बादसीत कर वाते हैं अंकल लड़के का कहना है कि कश्मीर के अंदर मंदिर है जिसको तोड़कर अभी कोफी शौप बनाने जारी हमारी गवर्मेंट यह बच्चा कह रहा है कि मंदिर को नहीं तोड़ना चाहिए कि देखेंटेका अपने मुलक के अंदर मंदिर को रहने नहीं देंगे तो एंदूस्तान के अंदर मजित को क्यों रहने दे हम पर इस तरह से हमारे करते हैं कि जिसम्हां हुआ करें हमें वह तंग नहीं कर रहें ट्रीके थिक ना इस तरह हमारे कि मुसल्मानों पर जलम होता है वह हमारी कर्डिशन की विजह होता है हम कुछ ऐसा काम करते हैं कि जिसके वह जलम सहना पड़ते हैं ठीक है ना यह पॉइंट वाली बात कि अब देखें ना कुछ भी बात कर लें अब पाकिसान में हिंदु तंग नहीं कर रहे अब उनका मंद करना को लकिन उसमें आपको क्या पता कि उत्रूर्य हिंदू हो हो उनकी फोज में मुसल्मान नहीं वान में दो एक तलो मुसलमान भी आुए कर रहे ना मुसलमान आप बिल्कुर सही क्या रहे हैं जलुम कर जलुम की बात को मैं यहांपर थोड़ा इसना अपने कंडिशन्स के इसाप सापको थोड़ा बताना चाहुँगा मुझूदवा टाइम के अंदर जो आटा जितना महिंगा किया हुब कितने का अटा केया हुआ है इंडिया के अंदर आटा 25 रुपए किलो है चीनी जो है वहाँ पर जो जो इस टेम तल चल रही है चालिस तीस मेरी बेरेकाल से 30 से 20 रुपए किलो चल रही है यहां पर कितने किलो चीनी अब आप मुझे बताओ यहां पर जितने जल्सा जलूस होते हैं पूरे कश्मीर के कि आप छोड़कर हमारे पास आएंगे नहीं असल यह हमारे तो ताजर जो है चोर बजार बनाया और नहीं खुद बहुत ही वह नहीं आप ही मंगाई करी जा रहे हैं क्या कश्मीरियों को उन सारी फैसल्टिस को छोड़कर कहेंगे कि हम मुसल्मान हैं हमारे पास आओ जबक कि अगर कोई भी मुलक है उसमें जो भी मुसलमान जो बहुस्टा रहा है उन पर जूल्म हो रहा है मानते है चीज में जलाए अगर हमें यहीं पाकिस्टान के जो बी बैठा हुए हमें वस्लीटी हैं तो हम कभी भी पाकिस्टां को चोड़के आपको पता है कि 60-70% विजिट करके आय। मैंने कश्मीरों से पोच्छा कि क्या चाहते हो आप पाकिस्तान के साथ सब्सक्राइन Start और क्या वहाटाने की कोई असी चीज मुझे बता दें जो सस्ती है इसमें कहीं न कहीं क्या लगता है स्टूटन थोड़ा इसे आ गए हो क्या लगता इसमें कहीं ने करें घ्रफ्र हम क्रिस्टिन को हिंदू को हिंदू करना शूरू कर देंगे बाहए कंट्रीं के जितने भी लोग हैं फिर हो हमारे मुष्लमन को बैसिकलि अनुक्र करें गें को पॉन को मारें जुम करें गें हर जो बी पुनियाद बंती हो आपड़ अगर आप बिल्कुल ऐसे ही है देखें अभी मंतर तोड़ देंगे वह पाकिसान में जो बाद की जाती है ना वह के रहती है अभी मंतर तोड़ देंगे उन पे कोफी बन जाएगी लेकिन एक बाद रख लें फिर हमारी जब महलवी यही सब उठके कहेंगे जलसे निकालो जलूस निकाल हो हमारे मस्टें तूटी जा रही है अभी फलस्तिन की बात कर लें मस्टा पर जलम हो रहा है इधर जलसे निकाल लेगा जब इनके में से कोई बंदा आप अपनी आर्मी को बेचें वहां पर खुद जाए अगर आपने राशनल लेके जाना तो लेके जाए इधर से दादा पाकिस्तान के अंदर हर एक मजभ को अजादी मिलनी चाहिए पहले यह कह रहे थैंदू का मंदिर तोड़ दो लेकिन हमारे और इस भाई के मैनत की वज़ा से अंकल को अंकल न कहा कि भाई नहीं अब ही से हर एक मजभ को अजादी मिलनी चाहिए हम यह मैनत ही कर सकते हैं हम अपरी तरफ से कोशिश कर सकते हैं कि पाकिस्तान के अंदर लोगों को अवेर कर सकते हैं कि हर एक मजभ को अज तब ही हमारी रिस्पेक्ट होगी बहुत शुक्रिया यार बड़ा ही अच्छा मैसीज दी आप लोगों ने बहुत अच्छा लगा बात करके थैंकियू सौमच बहुत शुक्रिया सब्सक्राइब करते हैं कश्मीर के अंदर एक मंदिर बहुत पुराना मंदिर जिसकी तारीक अगर मैं बात करो तो बहुत पुरानी है गलत नहीं इसलिए तारीक अकुरूट बताऊंगा नहीं तो अभी हमारी कि और मंदिर को गिरा कर वहां पर यह बनाएंगे कोफी शोप किया किसी कि अबादत गहांगा को गिराएंगे तो क्या को क्या मैसिज देंगे क्या कहना चाहिए इन लोगों को समझे नहीं या सब्सक्राइब करने च्छाइब आपके जगें होती है कि इसकी रिलेजन की हो वो कव्मी विर्स होता है और एक दो जैसे मारी मसाजिद हैं मुसलिम हैं तो कोई भी मारी मस्जिद के तरफ कोई मैली आंग्स देख गा तो हमें घुस आएगा हमारे अंदर शिद्ध पसंदी आएगी तो एल्टिमेटली इस तरह की काम करने से के मुल्क में आगे जीज़ना तन से दिया दोनों ने कैसे दोनों पाकिस्तानों की पॉजिटिव पॉजिटिव थिंकिंग थी इनोंने का किसी भी रिलीजिन को खतरानी कि देना चाहिए किसी भी रिलीजन की इबादतगाय की हिफाज़त करनी चाहिए उनका कौमी विर्सा है तो क्या कहना चाहिए बहुत सारे लोगों की यह भी मेंटल्टी है कि भाई पाकिस्तान के अंदर हिंदू नहीं रहने चाहिए यह इसलामी जमूरिया पाकिस्तान है यह मुसल्मान रहने चाहिए इसलाम की जगह इसलाम का लाइसलाम का गड़ है तो इसके बारे में क्या ख्याला तसवर हाद आप चले इसलाम का सशुरूओं है अदरत मौहमुद सब्सक्राइस सुरूण पहली इसलामी रात मदिना थी तो उसमें निदिए और उनके सथा एक्र निज़िया है तो हम आज के मुसल्मान हम कहा से उनके मतलब ऐसे कर सकते हैं हमें तो इसलामने सिखा इन नहीं है यह तो अब इंशार पसंदी और मुख्ली जो शिद्द पसंद उल्मां उनकी नजरियात होते हैं यह जो लोग होते हैं बाकि इसलामने यह निशखाया और ना इस्लामी जबूरियत पाकिस्तान का कोई यह मौटिव है कि हिंदों को बार निकलना चाहिए यहां मिनौटिस की इफाद़ करने चाहिए हमें तो मेरे नहीं ख्याल कि यह नदरिया ठीक है लोग भाई मैं तो यह कहता हूं जो हम सारी हम सारी इंसान है इस सबसे पहले बात जो अगर हम कहते नहीं इधर हमने बहुत दिखए मैं खुद लवर में मैं पिछए करने वाला हूं स्वाइब करने वाले हूं मगर बेबिसकों भी जेखायाल है वो टथान को निकालना चाहिए मगर उसको आसल में आस्ट्री का पतह यहीं पाकिस्तान को अबाद से कि अगलने से कितना नुक्सान हुआ महिशाट के मैंशाट क्या कहेंगे ? देखें इतने साल से रहा थे इतने कामों में बांद थे वितने थे जए तर में प्टाने हम इन देखा है यतने इमारी बठान भाई हैं वो सब में प्टान काम हुएं नहीं समेघाती हैं लोंको निकालेंगे हैं यहूद कहता है ना जिय चुक है हम सब्खार हम घुक हैंगे हम टविश्ट को भी गराएंगा और से फ्रहा है जब कलिमा भड़ा हैं ना तो इंशालला उस पे हम काइम हैं यह जो करे हमारी उकमराइज जो करे चाहिए यहुदी जो करे हमें उसे कोई डर नहीं हमें ला से खौफ है और बाकी हमारे सारे बाई है क्या कहना चाहेंगे पठानों को यहां से जब निकाला जा रहा था तो देखर दुख हो रहा था कि भाई नहीं यह से नहीं करना चाहिए था भाई इनको पहले भी